नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हेल्प how YouTube channel में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं India post payment bank account का फुल KYC कैसे होगा और फुल KYC कराने के बाद आपको क्या फ़ायदे होंगे, इसके बारे में आपको पूरा विस्तार से बताएंगे और KYC आपको कैसे कराना है अपने अकाउंट का, इसके बारे में आपको पूरा जानकारी देंगे। वीडियो में बने रहिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। India post payment bank account का फुल KYC कराने के लिए आपको जाना पड़ेगा इसके ब्रांच पर, मतलब पोस्ट ऑफिस पर, और इसका जो KYC है वह घर पर नहीं हो पाएगा क्योंकि इसका जो एक्सेस है, जो लोग KYC करते हैं वह केवल पोस्टमैन या फिर जो भी वहाँ पर जीडीएस होते हैं उनके माध्यम से ही इसका केवल KYC हो पाएगा। और KYC में जो है आपका फिंगरप्रिंट लगेगा, इसमें आपको आधार कार्ड अपना ले जाना पड़ेगा, जो भी ओरिजिनल आधार कार्ड होगा उसके माध्यम से इसका KYC होगा। और अगर आपके पास कोई और भी डॉक्यूमेंट या फिर दस्तावेज हैं जैसे पैन कार्ड, वोटर आईडी है, तो आप इसको उसमें अटैच कर सकते हैं, उसमें लगा सकते हैं या फिर लिंक करा सकते हैं। और इसमें आपको मेन चीज़ जो है आधार कार्ड रहेगा तो आपका आसानी से जो है ये इसका KYC हो जाएगा। और KYC कराने के बाद आप किन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बारे में आपको हम पूरा जानकारी दे देते हैं। जब आपके अकाउंट का KYC हो जाएगा और आप अकाउंट का जब KYC कराएंगे तो उस समय अगर आप अपना अकाउंट सेविंग में कराना चाहते हैं तो आप सेविंग में करा सकते हैं, या फिर अगर करंट कराना चाहते हैं तो करंट करा सकते हैं। वैसे ज़्यादा लोगों का जो है सेविंग अकाउंट होता है, बचत खाता होता है, तो आप सेविंग अकाउंट करा सकते हैं। KYC हो जाने के बाद जो है आप अपने अकाउंट में लेन देन कर सकेंगे और कहीं पर भी आप पैसों का ट्रांसफ़र कर सकेंगे। जिन लोगों का KYC नहीं है और जो लोग पहले अपने अकाउंट बना चुके हैं अपने मोबाइल से या फिर घर बैठे जो भी इंडिया पोस्ट पेमेंट में अकाउंट खोले हुए हैं और जिनका KYC नहीं हुआ है, मतलब उन लोगों का एक तरह से डिजिटल अकाउंट ओपन हुआ है, उन लोगों का जो अकाउंट है एक तरह से वो इसमें बंद हो चुका है। और अगर उसमें पैसे हैं तो एक तरह से पैसे फंस भी चुके हैं और उस पैसे का इस्तेमाल अगर अकाउंट खुल रहा है तो आप केवल रिचार्ज करने में कर सकते हैं और कहीं पर भी आप पैसे को लेन देन नहीं कर सकते हैं। अगर आपका भी पैसा फंसा है तो आप चाहें तो अपना KYC करके पैसे को निकाल सकते हैं। और KYC कराने के बाद आपको सभी सुविधा मिलेंगे जो पहले के जो मतलब KYC कराए हुए हैं उनको जो भी फीचर्स मिल रहा है, जैसे एटीएम कार्ड आ चुका है और क्यूआर कोड है, क्यूआर कार्ड है और उसमें जो भी यूपीआई है और पैसों का लेन देन है और बाकी बहुत कुछ में फीचर्स हैं। जैसे अगर आप चाहें तो पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे, इन सब में अपना चाहें तो IPPB या फिर India post payment bank account को उसमें लिंक कर सकते हैं और एटीएम कार्ड के डिटेल्स भरकर वहाँ पर यूपीआई बनाकर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, मतलब पैसों का लेन देन कर सकते हैं। तो आपको सभी फीचर्स मिलेंगे अगर आप अपना KYC करा लेते हैं तो। इस तरह से आप KYC करा सकते हैं। और इसका KYC कराने का और कोई इसमें उपाय नहीं है, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा ब्रांच पर और वहाँ पर जाकर आपका अपना KYC करा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।